हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल Riddhi boutique में। फ्रेंड्स, आज हम बहुत ही पतली डोरी बनाने वाले हैं, वो भी बिना सुई धागे की मदद से। तो किस तरीके से आपको इस डोरी को बनाना है सिर्फ स्टिच करके, वो ट्रिक आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। तो प्लीज वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो देखिए, यहाँ पर हमने सीधा कपड़ा लिया हुआ है एक इंच की चौड़ाई में, और लंबाई आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। कपड़े को हमें डबल में फोल्ड करके कोनों को इस तरीके से कट कर देना है और सेंटर जो हमारा मिलता है उस पर हमें स्टिच लगा लेनी है। इस तरीके से स्टिच लगाने के बाद हमें धागे को कट नहीं करना है, धागे को हमें खींच लेना है। कम से कम 20 से 22 इंच का हमें धागा खींच लेना है। उसके बाद हमें उसी धागे को पकड़कर इस तरीके से फोल्ड करना है। तो देखिए, धागे को हमें बीचों बीच में रखना है। देखिए किस तरीके से फोल्ड करना है। ये पॉइंट जो होता है वो अंदर की तरफ चले जाता है और इस तरीके से डबल में फोल्ड कर लेना है। और जितनी आपको पतली डोरी चाहिए उतनी आपको स्टिच लगानी है। स्टिच लगाने के समय आपको ध्यान रखना है कि डोरी हमारी पैक वाले साइड में, यानी जो धागा है हमारा वो हमारा पैक वाले साइड में रहना चाहिए और एक पावड़ी के मार्जिन पर आपको स्टिच लगानी है। अगर आपको उससे भी कम पतली डोरी चाहिए तो आप उस हिसाब से स्टिच लगाएं। धागे को हमें अपने तरफ खींचते हुए रखना है और सिलाई लगाते जानी है। जब पूरी सिलाई लग जाए तब हमें धागे को इस तरीके से कट करना है और जो हमारा पहले वाला धागा था उसी को पकड़ के हमें खींचना होता है। तो देखिए, पॉइंट को हमें थोड़ा अच्छे से अंदर की तरफ ले लेना है सरकाते हुए कपड़े को, और जो धागा है उसे हल्के हाथों से हमें खींचना है, ज्यादा ताकत से हमें नहीं खींचना है, नहीं तो हमारा धागा टूट सकता है। इस तरीके से धीरे धीरे आप जब खींचेंगे तो हमारी डोरी बाहर की तरफ निकल जाती है। ये देखिए, इस तरीके से हमारी डोरी थोड़ी सी सामने आ गई है। अब हमें डोरी को पकड़ लेना है और फिर आप अपने हिसाब से इसे सरकाते जाइए। तो देखिए, इस तरीके से सरकाने के बाद हमारी डोरी पूरी बाहर की तरफ निकल जाती है। गाइस, यह बहुत ही आसान ट्रिक है। अगर आपको सुई धागे से डोरी पलटाने में कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप डायरेक्ट स्टिच करके इस तरीके से डोरी को पलट सकते हैं। तो यहाँ पर हमारी डोरी बनकर रेडी हो चुकी है। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करें। चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye. Thank you for watching.